देखें आने वाला सप्ताह किस राशी के लिए कैसा रहेगा? सबसे पहले मेश राशी सवभागे का पूरा साथ मिलेगा सीनियर्स आपके काम की कारीफ करेंगे सप्ताह के मध्य में सतर्क रहना होगा वैपार सम्बंधी ने ने सूच समझ कर ले सेहत का विशेश खयाल रखें उपाय मंगलवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं प्रती दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें प्रिशब राशी सामाजिक और व्यवसाइक दृष्टी से लाब मिलेगा धन निवेश से आर्थिक लाब होगा भूमी भवन के क्रय विक्रे से लाब होगा यात्रा करनी पर सकती है बुजूर्गी की सेहत को लेकर मन चिंतित रहेगा उपाय किसी धर्मिस्थल पर जाकर धन और श्रम दान करें प्रती दिन गायत्री मंत्र का जाब करें बिथुन राशी वाणी और वैवहार पर नियंत्रुन रखे परिजन या जीवन साथी के साथ तक्रार की संभावना है पैसा सोच समझ कर खर्च करें फैसला सोच समझ कर लें रोजी रोजगार की दिशा में प्रयास सफल होंगे उपाय प्रती दिन गणपती की साधना करें बुद्वार के दिन 108 दुर्बा गणेशी को चड़ाएं करक राशी ये सपता मिला जुला साबित होगा परिजन और मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा कारिक शित्र में चिनोंतियों का सामना करना पड़ेगा सेहत का खयाल रखें प्रीम संबंधों में प्रगार ताएगी उपाय प्रति दिन शिवलिंग पर गंगा जल चड़ाएं और शिव चालीसा का पाट करें सिंग राशी मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा आएके नए साधन बनेंगे पुराना विवात खत्म होगा यात्रा का प्लान बन सकता है सिहत का खयाल रखें उपाय उप्ते हुए सूरे को नमस्कार करें आदित्ते हिर्दै स्रोत का पाट करें कन्या राशी विवेक से काम लें लोगों के बहकावे में ना आएं भूमी भवन से संबंधित नए-नए जल्दबाजी में ना लें सिहत को लेकर मन चिंतित रहेगा वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं उपाय गड़ेश्ची की उपासना करें प्रति दिन गणपती अथर्वा शेश का पाट करें तुला राशी दूसरों के भरोसे कारे करने से बचें तबादला या फिर कारिक्षेत्र में बदलाब हो सकता है यात्रा में सेहत और समान का खयाल रखें जीवन साथी की सेहत का खयाल रखें तर्क वितर्क करने से बचें उपाय दूद, दही, चीनी आदिका दान करें हर रोज इस मंत्र का एक माला जाब करें व्रिशिक राशी कोई नया काम हाथ में ना ले सोच समझ कर पैसे खर्च करें घूमने फिरने का प्रोग्राम बन सकता है सेहत का खयाल रखें प्रेम संबंधों में प्रगारता आएगी उपाय हनुमान जी की उपासना करें मंगल स्रोत का पाठ करें धनुराशी समय का प्रबंधन करने की आवशक्ता है धेर सारी काम एक साथ आ सकते हैं विभिन स्रोतों से आय की योग बनेंगे जीवन साथी का सहयोग मिलेगा सेहत का खयाल रखें उपाय विश्नु के मंदर में गुड और चने की दाल दान करें विश्नु सहस्त्रिनाम का पाठ करें मकर राशी सभलता के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी पैसा सोच समझ कर खर्च करें कारिक्षेत्र में गुप्त शत्रू सक्रिय हो सकते हैं सतर्क रहें और किसी से उलजने से बचें पत्नी की सिहत का खयाल रखें उपाए शनी से संबंधित चीजों का दान करें इस मंत का एक माला जाप हर रोज करें कुमराशी सब्ता मिला जुला साबित हो सकता है अचानक लाब या फिरहानी की योग बनेंगे कागज साइन करते वक्त उसे पढ़ले सेहत का खयाल रखें आवेश में कोई काम ना करें उपाए देव्यांगे व्यक्ति को जरूरत का सामान दान करें शनिवार को पीपल के पेड के नीचे दिया जलाएं मीन राशी कामकाज के साथ सीहत का खयाल रखें आर्थिक दृष्टी से सप्ता आपके लिए ठीक ठाक रहेगा रोजगार के प्रयाज सफल होंगे जिवन साथी के साथ अनबन हो सकती है कामकाजे महलाओं के लिए चिनाथी भरा सप्ता रहेगा उपाए आपने गुरू या किसी पुरोहित को पूजा की सामगरी दान करें विश्णू सहस्त्र नाम का पाठ करें वीडियो डिस्क अमारुजाला.ड़ कॉम डाउनलोड करें अमारुजाला है और पाएं खबरें लगातार अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें